हेलो बच्चों, आज यमारा question है, extra the fallen edge fraction, हम इनको किसमे करना, fraction में करना, हमें words में दे रहा है, हमें इसको fraction में लिखना है, अब हमारा fraction क्या है, जिसको हम क्या करते है, one upon four, five upon six, यह हमारा fraction, जिसको हम upon में लिखते हैं, एक उपर, एक निची, उपर वाले को हम कहते हैं, denominator, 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 जिसको हम हिंदी में हर बोलते हैं, ठीक है, निउमिनेटर उपर वाले को कहते हैं, निची वाले को हम क्या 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 है, डिनोमिनेटर कहते हैं, ओके, अब हमें लिखना है, one fourth, one fourth का अधा, one upon four, तो उपर वाले क्या होता, निउमिनेटर हो जाता, उपर वाले क्या ह डिनुमिनेटर इस को एक हम कहते हैं नियूमिनेटर और हम कहते हैं डिनुमिनेटर ठ्ट्र एक तो यह डिखा है और दसलों एक डिशल्ऍकि अजल्शो अगर देखे हैंगे इस्को हम अपन में लिखते हैं उसको हम कहते हैं fraction ओके थ्री फिप्ट तो क्या हो जाएगा थ्री अपन फाइव ओके उपर वाला नियूमिनेटर ओके नियूमिनेटर और निच्च वाला डिनोमिनेटर 6, 7, 6 अपन 7 ठीके उपर आला मारा हो जाता है नियूमिनेटर ओके उपर आले भाम कहते हैं नियूमिनेटर और निच्च वाले भाम कहते हैं डिनोमिनेटर ऑके वन सिड वन अपन 6 ओक ये नियूमिनेटर ये डिनोमिनेटर पाइव अपन 10 नियूमिनेटर ओर निच्च वाले डिनोमिनाटर ओके फिर अमleased रगे पना 490 4 ापन 9 नुमिनेटर नुमिनेटर एंड नीचे वाला डिनोमिनेटर ओके यह डांग समय को वर्स को नम्मर्स में लिख सकते है फ्रक्शंस में लिख सकते है ओके थैंक यू